की तो संभावना नहीं है।
मध्य प्रदेश के नागदा संयुक्त ट्रेड यूनियन मोर्चे ने ली ग्रेसिम गेट मीटिंग सुपर यूनियन लीडर विजय सिंह रघुवंशी, जोधसिंह राठौड़ ने जानकारी दी है। पाँच सालाना समझौते का मामला अब गर्माता जा रहा है। पहले कांग्रेस द्वारा गेट मीटिंग सुबोध स्वामी द्वारा ली गई, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के सांसद अनिल फिरोजिया भी मजदूरों के बीच पहुंचे।
और आज ग्रेसिम के इंटक के विजय सिंह रघुवंशी एवं बीएमएस के जोधसिंह राठौड़ पहुंचे, जिन्होंने शाम पाँच बजे ग्रेसिम गेट पर मजदूरों को रोककर मैनेजमेंट एवं लेबर ऑफिस उज्जैन से हुई बातचीत की जानकारी दी और बताया, हमने मैनेजमेंट को चेताया है कि अगर समझौता अच्छा नहीं होता है तो उसके दुष्परिणाम होंगे, जिसके जिम्मेदार प्रबंधन और शासन होगा। रघुवंशी जी ने यह भी बताया कि समझौता तो ट्रेड यूनियनों को करना है, दोनों पार्टी सिर्फ अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने का काम करती है क्योंकि उन्हें वोट चाहिए, परंतु हम कोई चुनाव नहीं लड़ना चाहते और ना ही हमें लड़ना है। उन्होंने ग्रेसिम के मजदूरों से कहा कि उनकी बातों में ना आए और रघुवंशी ने यह भी कहा कि अभी जो भी बात हुई है उसको सार्वजनिक नहीं करना चाहते, टाइम आने पर उसे सार्वजनिक कर दिया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि समझौता कभी भी हो परंतु लागू एक जनवरी से माना जाएगा और सभी मजदूरों को एरियल दिलाया जाएगा। और ये भी कहा जो समझौता पिछली बार हुआ था उससे भी अच्छा और मजदूरों के हितों में करवाएंगे। गेट पर कुछ ठेका श्रमिक अपने हाथ में 150 से ऊपर लिखकर खड़े दिखाई दिए। पिछली बार 30 से 35 रुपए बढ़ोतरी ठेका श्रमिकों को की गई थी, जिसे ठेका श्रमिक बढ़ाकर 150 करना चाहते हैं। नागदा से संजय शर्मा की रिपोर्ट।
मध्य प्रदेश के।